इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरेनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। जब सही तरीके से उपयोग किया जाता है तो यह एक सुरक्षित और प्रभावी उपचार होता है। सोराइसिस के उपचार में यह पपड़ीदार खुजली वाले पैच को कम करता है जो कोहनी, घुटनों, खोपड़ी और शरीर के अन्य भागों पर विक्सित हो सकते हैं। एक सिमा और जिल्द की सूजन के उपचार में यह आपकी त्वचा की जलन की प्रतिक्रिया के कारण होने वाली लालिमा, दाने, दर्द या खुजली को कम करता है। इस प्रकार यह आपके आत्म सम्मान और आत्म इश्वास में सुधार करता है क्योंकि आपकी उपस्थिती बदलती है। आपको हमेशा क्रीम या मलहम का उपयोग करना चाहिए जैसा कि आपको बताया गया है और केवल वही राशी लागू करें जो आपको बताई गई है। जब तक इसका पूरा लाब पाने के लिए बताया गया है, तब तक इसका इस्तिमाल करते रहें। यह दवा केवल बाहरी उपयोग के लिए है। अपने चिकितसक द्वारा सलाह के अनुसार इसे खुराक और अवधी में प्रयोग करें। उपयोग करने से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जांच करें। प्रभाविक शेत्र को साफ करके सुखाले और क्रीम लगाएं। लगाने के बाद अपने हाथ धोएं जब तक कि हाथ प्रभाविक शेत्र न होूँ। इजीमेट क्रीम एक स्टेरोइड है। ये कुछ ऐसे कैमिकल मेसेंजर यानि की प्रोस्टागलेंडीन के उतपादन को रोकता है जो तवचा को लाल, सूजे हुए और खुजलीदार बनाते हैं। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद, अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया हैं, तो चैनल को सबस्क्राइब करके, नोटिफिकेशन बेल को, टन जोटिकेशन पर स धन्यवाद